आज हम बनाएंगे राजस्थान की फेमस बेसन की सब्जी। ये इतने सॉफ्ट बनते हैं कि खाते ही मुंह में घुल जाएगा और बहुत ही ज़्यादा बनाना आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सी का जार, उसमें हाफ टेबल स्पून जीरा, वन फोर टेबल स्पून अजवाइन और टू टेबल स्पून साबुत धनिया। इसकी जगह आप धनिया पाउडर भी ले सकते हैं। और दो हरी मिर्ची और एक इंच में यहाँ पे अदरक ले रही हूँ। उसके बाद आठ से दस मैंने यहाँ पे लहसुन डाला है। उसके बाद हमें इसे दरदरा पीस लेना है बिना पानी डाले। देखिए इस तरह से पीस लिया है, एक बाउल में निकाल लिया है। उसी मिक्सी के जार में तीन टमाटर मीडियम साइज का काट के डाल के और पीस लेंगे। इस तरह से पीसने के बाद एक दूसरा बड़ा बाउल लेंगे, उसमें हाफ कप बेसन डालेंगे। बेसन डालने के बाद one four tablespoon red chilli powder, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। उसके बाद जो मैंने मसाला पीसा था उसमें से हम हाफ टेबल स्पून डाल देंगे। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक साथ पानी नहीं डालेंगे वरना गुठलियाँ पड़ सकती है। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं हाफ कप फिर से पानी डाल रही हूँ और यहाँ पे अभी पानी कम लग रहा है तो हाफ कप मैं फिर से डाल रही हूँ। तो टोटल मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी लिया है। हाफ कप बेसन तो डेढ़ कप पानी, इतना रखना है मेजरमेंट के हिसाब से। उसके बाद यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे, उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, खाने वाला तेल, और उसके बाद चारों तरफ फैला लेंगे। जब गर्म हो जाएगा तो इसको हम डाल देंगे। देखिए इस तरह से मैंने डाल दिया है और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और कंटिन्यू चलाएंगे ताकि गुठलियाँ ना पड़े। इसको हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस गाढ़ा करना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा तो जो हमारी सब्जी है सॉफ्ट नहीं बनेगी, इसीलिए हमें थोड़ा कम गाढ़ा रखना है। उसके बाद देखिए अच्छे से गाढ़ा हो गया है तो एक प्लेट लेंगे, उस पर तेल लगा के इस तरह से रख देंगे। उसके बाद हाथों में पानी लगा के इसे फैलाएंगे, गरम गरम में ही फैलाना है ताकि अच्छे से फैल जाएगा। तो हाँ, ठंडा पानी हाथों में लगा रही हूँ, उसके बाद फैला ले रही हूँ। इस तरह से फैलाने के बाद हम साइड कर देंगे इसको। अब जो हमारे पैन के अंदर जो घोल लगा हुआ है इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इस घोल को हम निकाल लेंगे। इसको हम क्या करेंगे, जो सब्जी बनाएंगे उसमें डाल देंगे, जिससे जो हमारी ग्रेवी है थोड़ी थिक बनेगी। तो इस तरह से मैं प्लेट में निकाल रही हूँ। कढ़ाई के अंदर मैंने दो बड़े स्पून भर के सरसों तेल डाला। अगर सरसों तेल में बनाएंगे सब्जी तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो उसके बाद तेल अच्छे से गर्म हो गया तो मैंने गैस बंद करके उसमें जीरा डाला है हाफ टेबल स्पून, हींग डाला है वन फोर टेबल स्पून और जो मसाले पीसे थे उसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब गैस को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद हमें इसके अंदर टमाटर डाल देना है। टमाटर डालने के बाद टमाटर कच्चा है इसीलिए हमें इसे पकाना ज़रूरी है, तो हमें मीडियम फ्लेम पे इसे पका लेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। देखिए कलर चेंज हो गया है, तेल भी सेपरेट हो गया है, तो मसाले डालेंगे। तो इसमें हल्दी पाउडर वन फोर टेबल स्पून और red chilli powder half table spoon. उसके बाद क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसके अंदर जाएगा दही। दही को मैंने फेंट के डाला है, वन फोर्थ कप दही है। उसके बाद इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे और दही डालते समय गैस का फ्लेम लो रखेंगे ताकि जो दही है हमारी फटे नहीं। उसके बाद अच्छे से मिक्स हो गया है तो लो फ्लेम पे हमें दो मिनट के लिए ढक के पकाना है ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। बीच बीच में आप चला सकते हैं, तो मैंने बीच बीच में एक दो बार चलाया था। उसके बाद दो मिनट बाद देखिए तेल ऊपर आ गया है, यानी हमारा मसाला बहुत अच्छे से पक गया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे जो बेसन का घोल है, इसके अंदर डाल देंगे जो हमने पेन से निकाला था। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक ये मिक्स नहीं हो जाता तो हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, तेल भी सेपरेट हो गया है। तो अब इसके अंदर आप जितना ग्रेवी पसंद करते हैं उतना पानी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डेढ़ कप के करीब पानी डाल रही हूँ और उसके बाद अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद ये भी ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं आसानी से हाथ में आ जा रहा है। उसके बाद इसके हम छोटे-छोटे से पीसेस करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करना है बड़ा। देखिए बिल्कुल भी चक्कू में नहीं लग रहा है, इसका मतलब जो हमारा बेसन का घोल था बहुत अच्छे से तैयार हुआ था, कच्चा बिल्कुल भी नहीं है, इसीलिए चक्कू के अंदर नहीं चिपक रहा है। उसके बाद नमक डालेंगे। नमक हमने बेसन में भी डाला था इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। नमक डालने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम एक एक करके इसके अंदर डाल देंगे और गैस का फ्लेम अब मीडियम कर देंगे। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर थोड़ा सा मसाला अंदर तक चला जाए तो हम इसको क्या करेंगे, दो मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। दो मिनट हो गया है, देखिए तेल ऊपर आ गया है। अब यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया जाएगा ताकि सब्जी का स्वाद दोगुना हो जाए। उसके बाद इसको गर्मा गर्म आप रोटी पराठा जिसके साथ खाना चाहते हैं सभी के साथ टेस्टी लगता है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।